तो सबसे पहले हमें क्या करना है यह हमारा incubation period है सबसे पहले आप decide कर लो कि आपको coaching कौन से decide करनी है ठीक है यह अगर आप self prepare कर रहे हैं जैसे एक होता भी है तो self क्यों prepare करना चाहते हैं क्या self में आपको कोई guide करने वाला है कोई वेक्ति आपकी निगरानी करने वाला है क्या आप अपने भ्योहार से बहुत परचित हैं कि जब आप एकाध हपते बात थकान मैसूस होती है या लेथार्जिक हो जाते हैं दोस्तों के साथ घूमने फिरने की प्रक्रिया शुरू हो जाती तो क्या कोई आपको motivate करने वाला डाटने वाला या एक system में डालने वाला है या नहीं है हमें भी बहुत आउशक्ता परती फॉर एक्जांपल जैसे मैं बताता हूँ कि पिछले कुछ समय से health system बरबाद कर लिया था ठीक है विल्कुल टाइम नहीं दे पाया थे ये काम वो काम meeting class फलाना डिकाना तो जैसे अब मैं आपको इतना कोच करता हूँ लेकिन कई पर हमें बड़ी जरूत पड़ती है टीचर की अब जैसे घर में खुद equipment ले आए और घर में थोड़ा से कभी किया कभी कोई कॉल आ गई कभी कुछ हुआ दिमांग विल्कुल वही रहा फिर क्या हुआ एक दिन एक online class योकी जोईन की कि भी चलो करते हैं अब वो टीचर इत होती है एक जिसे हम लोग टीचर कहते हैं या कोच है उसकी भूमी का क्या होती है वो बेसिकली आप से जब हमारी अपनी क्या होता है हमारे दिमांग में एक comfort zone होता है comfort zone का मतलब यथा इससे बनाया रखना तो वह comfort zone से वह हमें बाहर निकालता है यह सबसे important है और हमें realize करात जो है वो मीटिंग्स हैं लगातार classes है तो अब खुद के लिए समय नहीं निकल पा रहा है तो इससे में वह क्या करता है तुम्हें आना है अब जैसे एक दिन कोई class नहीं की क्यों नहीं आए class में क्या बात होगी ठीक है तो वो मुझे motivate करके रख रहा है तो अच्छा कर सकत यह सबसे बहुत मात्पूर्ण भूमिका होती है तो आप पुछेंगे अभी से कि मुझे self करना है या मुझे जो है वो institute के साथ जाना है इंस्ट्यूट क्या होगा ये भी आप decide कर लेंगे फिर आप अपने subject combination के साथ जाएंगे जो मैंने आपको बताया कि कि किस तरह के subject या अलग-अलग हिस से यह आपको तयार होने चाहिए इस तरह के जो basic colorful जो है वो जो आपके logos होते हैं इसमें आप लगाने के लिए आप लगा सकते हैं माली जे history के लिए, polity के लिए, geography के लिए आपने अलग-अलग segment तयार के लिए यानि कि आप जब एक बार पढ़ाई शुरू तो आप ये pre preparation के लिए mindset prepare करने कि हमें इसको कैसे लेकर चलना है अब हम आजाते हैं अपने मंत की शुरुवात में मंत की शुरुवात में जैसा मैंने बताया कि माल ले हम यहाँ पर 6 घंटे से अपनी शुरुवात को मानते हैं 6 hours अब 6 hours आपके पास होना चाहिए 6 hours में आप यहाँ पर जो है शुरू करेंगे अपना तो यहाँ पर आपके पास पहली बात कि आपके पास 2GS subject रहेंगे प्लस न्यूसेपर रहेगा प्लस नोट्स रहेंगे और यह नोट्स जो होंगे वो synopsis बेस पे होंगे यानि shorter बेस पे होंगे तो यानि अगर मैं मान के चलू कि गंटे मुझे एक-एक subject के लिए देना है self study की बात कर रहा हूँ तो मुझे यह subject आपको एक से दो घंटे आपको यहाँ पर निकालना पड़े गए यह वन आवर जीएस revision के लिए one hour जीएस two revision के लिए job ने combination बनाया कम से कम 45 minutes आप जो है वो newspaper पढ़ेंगे और इतना ही time आपको जो है notes बनाने में आपको लगना चाहिए कम से कम इसके बाद जो time बचेगा उसको आप revision के लिए लगाना शुरू करेंगे और इनको बार बार पढ़ेंगे क्योंकि शुरुआती दोर में क्या होता है हमें एक गलत tendency हमें गलत आदत पढ़ जाती है हम चीजों को ज़्यादा आगे थे पढ़ना चाहते है आज मैं विपिन च अनि शुरू हो जाएंगी तो आपको सबसे पहले ये तीन काम करने है अब फरवरी मार्च अप्रेल तो फरवरी महीने में आप अपनी पढ़ाई को पांस से शे घंटेम जिनका अभी कम है छे से वो five to six hour अपनी शुरू कर सकते हैं इसे आप से अपना टाइम लगा सकते हैं जैसे ही आप मार्च महीने में आएंगे यू स्टार्ट तिंकिंग अबाट ऑप्शनल सब्जेक्ट आप जो है वो ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए सोचना शुरू कर दीजे कि आपको ऑप्शनल कौन सा लेना है अब ऑप्शनल के दौरान जैसे अगर हम बात करें तो फरवरी मेंक्रासे शुरू करने से पहले जो भी तयरी शुरू करने से पहले आपमने बेसिक करना शुरू कर दीजे फरवरी में आप आ वादि फरवरी में आप अपने प्रवर्र 2-6 hours ने Nee लो компर्ष यूरे सकते हैं आपने नोट्स के लिए और रिल्षन के लिए लेकिन ज आपको इसमें वन आवर बढ़ाना पड़ेगा, यानि अब आप six to seven hours की slot में आप आ जाएंगे, इसमें आप एक अघंटा जो है, वो optional के लिए जोड़ना शुरू कर देंगे, अगर कोई दुविधा वारी है, तो भी आप हद से हद, बाकी सारी चीजन चलती रहेंगी, हद से आप अपरिल में आते आते, आप अभी भी six to seven hours में रहते हुए, दो जीएस के साथ, आप optional चूज कर लेंगे, इसे लेट बत करिएगा आप, क्योंकि optional जो है, वो छे साथ महीने ले ले लेता हूँ, और कई बार उसको रिवीजन करने हैं, उसमें अपनी efficiency बनाने में एक आपको बहुत ध्यान से इस चीज को समझना पड़ेगा, next one, मही में आ जाते हैं, मही में इस दौरान आप अपनी पढ़ाई को seven to eight hours के slot में लेके चले जाएंगे, seven to eight के slot में आपको इतनी requirement पड़ेगी, seven to eight hours के slot में जाएंगे तो आप यहां optional के hours बढ़ा देंगे, बाकि स की आउशकता है, चाहे आप जो भी optional है, आपका अपना जो भी optional है, इसमें आपको शुरुवाती दौर में बहुत जादा input देना पड़ेगा, classes भी इसकी लंबी होती है, साथी साथ इसमें जो regular answer writing इसको जो है maintain करने में, शुरुवाती दौर के जो topics होते हैं, खास दौर पर जो paper one के topic होते हैं, वो हमेशा हर optional के tough माने जाते हैं, उसमें सबस्यादा time लगता है, उसको इसी तरह बनाया ही गया है, कि सबस्यादा जो, जिसे कहते है, crux part वो उसी के लिए रहता है, तो यहाँ पर आपको यह time दे के चलना पड़ेगा, अब यहाँ पर आप अपने GS subject को vary करा सकते हैं, अब GS के साथ और नए चीज़ों को आप जोड़ सकते हैं, for example, अब मली जाप की quality खतम हो गई, तो अब आप history portion में या geography portion में entry कर जाएंगे, same अपना combination आपको यहाँ लेकर चलना है, ठीक है, इसी तरह June में भी आप चले जाएंगे, अब June में आपको एक नई जोड़नी है, यह बात ध्यान रखिएगा, जून आते आते, आपके पास अब एक कम से कम दो से तीन subject की अच्छी knowledge हो रही होगी, optional भी आपका एक unit खतम हो चुका होगा, दो unit खतम हो चुका होगा, और आपके पास कुछ inputs आ चुके होगे, अब आपको करना क्या है, जून मे optional, plus GS, plus newspaper, plus revision, ध्यान से समझते जाना, plus अब इसमें एक चीज जुड़ जाएगी, जो maximum student गलती करते हैं, maximum गलती करते हैं, वो आपको चीज आपो लेकर नहीं आते हैं, और उसे बोलते है answer writing, उत्तर लेखन, यह मई और जून से आपके साथ सेट अप हो जाना चाहिए, और इ 8 hours to 9 hours टच करनी चाहिए, यह आपके requirement हो जाएगी, जून से आपके पास optional की preparation, GS की preparation, news paper, revision, और आपका जो answer writing भले चाहिए, आप दो answer लिखो, तीन answer लिखो, आदे गंटे, 45 मिनट, लेकिर आपके इसमें, आपके daily जो दिन चर्या है, उसमें हर हालत में answer writing input आ जाना चाहिए, कई बच्चों को लगता है कि अभी हमें क्या जल्दी हम पहले पढ़ लें, फिर आगे देखेंगे हमें answer writing कैसे करनी है, कैसे नहीं करनी है, बट यह एक बहुत ही गलत जो है वो चरण होता है, तो यहाँ आपको answer writing हरालत में करनी ही करनी है, clear, चले, यह याद रहेगा, optional, GS, news paper, revision और answer adding, तो अब हमने यहाँ तक देखा, अब हमारी पढ़ाई 8-9 hours, अब हमें इसी को आगे लेकर continue करना है, subject आपके खाताम होते जाएंगे और आपको जो है इसके साथ आगे चलते जाना है, तो अब चाहे वो जुलाई का महीना हो, अगस्ट, September, October, November और December, clear, तो 8-9 hours अब आपको regular touch करना पड़ेगा, जुलाई आते आते, अब जैसे आप optional अपना कर रहे हैं, प्लस आप GS कर रहे हैं, प्लस आप answer writing कर रहे हैं, अब news paper के साथ आपको कुछ नया करना पड़ेगा, यहाँ पर जरूरी है, क्योंकि अब क्या हुआ, कि तब तक आपके जो है वो दो से तीन GS के subject खतम हो चुके होंगे, और GS के कई subjects में, जैसे माल लो पॉलिटी का हो गया, economics हो गया, या geography हो गया, आपको उनके base के बारे में पता चलने लगा हो गया, newspaper अब पढ़ने की आदत हो चुकी होगी, अब इस newspaper से आपको notes बनाने होगी, यानि अब जो notes आप बना रहे थे, वो आप newspaper based notes बनाने होगी, यानि आपको editorial अपडेट करना होगा, चाहे हिंदी हो जाएगा, जैसे कोई नई चीज़ है, मालो अभी vaccine diplomacy word use हुआ, तो vaccine diplomacy क्या होती है, vaccine diplomacy भारत कैसे कर रहा है, और किन देशों को सहायता पहुचाने की कोशिश कर रहा है, आत्म निर्वर भारत क्या हुआ, तो इस तरह कि जो topics हैं, उनको आपको notes में लेकर आना पड़ेगा, पहले दिन से क्यों नहीं कहा notes, क्योंकि पहले दिन से क्या होता है, कि notes बनाना और interest generate करना ये दोनों अलग अलग चीज़ है, जब तक कि news paper habit ना बन जाए, कि मेरी आदत बनके मुझे news paper पढ़ रहा हूँ, तब तक आप कभी भी notes की तरफ नहीं जा सकते, जातर देखा गया ह कि news का जो प्रकार है, वो किस तरह से आ रहा है, जैसे अभी आज की date में, हमारे जितने भी ओजांकियन्स हैं, जो भी हमारी class के बच्चे हैं, वो मुझे सुबह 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 बहते जाता है कि news में अब क्या चीज़ आ रही है, अब आज की rate में उनको update करना, जितने भी अ में discussion हो चुकी है, चाहिए आत्म निर्व भारत को लेकर, किसान के आंदोलन को लेकर, vaccines को लेकर, तमाम चीज़ों को लेकर हमारी class में discussion हो चुकी है, वही लगबग जो है, वो अखबार में अब आया है, तो अब उनको update करने बहुत कम time लगता है, और उस पे उनका जो एक orientation ह अब आज की rate में जैसे कई बच्चे है, तुरंद मुझे उसका flow chart बना के भीदेते हैं, सरे आज का ये editorial रहा है, ये update रहा मेरा, तो उसमें hardly वो जो है, वो पूरे editorial को बहुत छोटे से हिस्से में cover कर देते हैं, ये चीज़े skill के रूप में आपके सामने आनी शुरू हो जा कि अब आपके पास revision करने को बहुत कुछ है, और revision का time basically जो रात में जो सोने से पहले का time है, वो आप रखेंगे, सोने से पहले के time में, clear, तो इस दोरान आप revision ये बहुत ही mandatory part है, इसको आप skip किसी भी हालत में नहीं करेंगे, क्योंकि अब आपको gsp revise करना है, जो आपने newspaper के notes बना है, वो भी revise करना है, और option को भी एक सरसरी नजर से, जो आपके teacher ने पढ़ाया है, या आपने जो short form बनाए है, उसको आपको हर हालत में revise करना ही करना है, अगर आप इसको revision को भोलेंगे, तो कुछ समय बाद ऐसा होगा कि जो आपने February या March में जो subject पढ़ा था, वो इस September तक अब आपके पास जो है पढ़ाई के घंटे जो है, एट तो नाइन आवर्स दीरे दीरे अपडेट होना चाहिए, आराम से कोई बहर जल्दबाजी नहीं है, और same schedule को आप आगे लेकर चलते रहेंगे, कब तक आप चलेंगे, अगर September अक्टूबर तक, October तक आप आपके बढ़ जाने चाहिए, चार, पांच, छे, इस तरह के daily आपको answer writing करने का, जहां भी आपको खाली मौका मिले, एक pen paper लिया और आपने answer writing करना शुरू किया, यानि आप अब जो भी बात आप जो कहेंगे, वो हमेशा आप answer writing के term में कहेंगे, किसी को बरवली बताने की बजाए, लग पेन law में लिख देता हूँ, ठीक है, एक आधत इसको develop करना है, जहां पेन paper मिला तो law में लिख देता हूँ, यहां आप optional को close करेंगे, ठीक है, ऑप्शन को close करने के साथ साथ उस पे जो practice है, वो आपने करना शुरू कर दिया होगा, और अब यहां पर जो अब आपको mains और pre दोनों को link करना है, और आपके पास information बहुत ज़्यादा आ चुकी है, अब उसको आपको current के साथ update करते हुए इसको बढ़ाना है, तो new super updation आपकी यहां ज़्यादा हो जाएगी, इस दौरान आप क्या करेंगे, आप जो है वो नई नी चीज़ें जैसे की GS को revise करना, revision का आपका time ज़्यादा बढ़ जाए क्योंकि आप आपके पास बहुत ज़्यादा सामाना आ चुका है, answer writing का दायरा आपका बढ़ जाएगा, यह आपको regular करना, अगर आपने यह कर लिया, तो आप बहुत आसानी से UPSC को qualify करने की input रखते हैं करने हमें ज़्यादा से दिएराइब को बढ़ हैं झाल झाल